मैप वाले पोर्शन से आज हम देखने वाले हैं lake Winnipeg के बारे में। lake winnipeg की लोकेशन को यदि हम देखें तो ये पड़ती है नॉर्थ अमेरिका में, ठीक है, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में पड़ती है lake Winnipeg. पार्टिकुलरली यदि आप बात करोगे कौन से देश में, तो ये पड़ती है कनाडा में। ये आप जो मैप देख रहे हैं, और कनाडा का एक प्रोविंस है मैनिटोबा, यहीं पर है lake Winnipeg. अब इसका यदि हम डिटेल में मैप देखें तो ये रहा इसका डिटेल में मैप lake Winnipeg का। कई सारी रिवर हैं अपने पानी को यहाँ पर छोड़ती हैं, और कुछ ऐसी भी रिवर है जो इसके पानी को खाली करने का काम करती हैं, ठीक है। कई सारे हमको आइलैंड भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जैसे कि बैरन आइलैंड, ठीक है, बैरन रिवर भी है यहाँ पर। कुछ खाड़ी भी हमको देखने को मिलती है, जैसे कि अनामा की खाड़ी है, रेनडियर आइलैंड है, ठीक है, हेकला आइलैंड है, और यहाँ पर है पिन फॉल्स, Winnipeg रिवर है, ब्लडवेन रिवर है। ये बहुत सारी रिवर यहाँ पर हमको देखने के लिए मिल-, एक है नीलसोन रिवर। अब हम आ जाते हैं इसके कुछ फैक्ट के बारे में देखने। इसका एरिया आप देखोगे ना तो वो है 24,514 वर्ग किलोमीटर का। Lake Winnipeg is a large lake located in the south central part of Canadian province of Manitoba in North America. तो ये कहाँ पर है? South central part of Canadian province Manitoba in North America. Lake को यदि साइज के हिसाब से आप देखोगे तो वर्ल्ड में इसका नंबर लगता है 11वें नंबर का, and Canada sixth largest fresh water lake. और कनाडा में ही आप देखोगे तो छठवें नंबर की ये सबसे बड़ी फ्रेश वाटर की झील है। अब इसकी खोज के बारे में बात कही जाती है कि उन्नीस सोलह सौ नब्बे में पहले यूरोपियन ने यहाँ पर विजिट किया। The lake was the English explorer Henry case Kelsey. Henry Kelsey ने 1690 में यहाँ पर सबसे पहले विजिट किया था। इसके नाम के बारे में बात कही जाती है, इसका जो नाम है ना ये रिफर्स करता है to the indigenous Cree name for muddy waters, Winnipeg. ये नाम हमको ध्यान में रखना है। 1730 में क्या होता है, Canadian military officer La Verendrye called the lake Onion Pegon. बाद में इसका नाम ओनियन पिगोन पड़ गया। Later the capital of Manitoba was named Winnipeg. फिर बाद में क्या हो जाता है, कैपिटल ऑफ मैनिटोबा, इसका नाम पड़ जाता है Winnipeg.
एक बात और ये बात बताई जाती है, ये जो झील है वो लेक अगासिज का एक प्रकार से रिमनेंट थी, ठीक है, और उसी से फिर इसका निर्माण होता है, मतलब उसका अवशेष थी, उसी से इसका निर्माण हुआ। इसकी लंबाई 416 किलोमीटर है, इसकी मैक्सिमम जो चौड़ाई है 109 किलोमीटर, लंबाई 416, चौड़ाई 109 किलोमीटर। इसे यदि आप देखोगे ना तो ये एक प्रकार से सैलो है and has a maximum depth 36 metre, मतलब उतनी ज़्यादा ये गहरी नहीं है, उथली है हम इसको बोलते हैं। With an average depth of about 12 metre. Average depth यदि आप इसकी नापोगे तो 12 मीटर ही रहेगी। Lake Winnipeg has a largest watershed among all Canadian lakes and drains approximately नौ लाख बयासी हज़ार नौ सौ वर्ग किलोमीटर ऑफ लैंड एरिया। पानी कहाँ कहाँ से रिसीव करती है ये? ये four Canadian provinces as well as from four US state. तो चार तो यूएस के स्टेट से पानी ला रही है और चार कैनेडियन के जो प्रोविंस है वहाँ से पानी को ये ग्रहण करती है। अब कुछ कुछ मेजर रिवर के बारे में यहाँ पर बात बताई जाती है जो कि यहाँ पर फ्लो करती है, मतलब यहाँ पर अपने पानी को डालती हैं। Saskatchewan, Red, Assiniboine, Winnipeg, Dauphin, Bloodvein, Poplar, Berens and Menegogutiltagen river. एक चीज़ महत्वपूर्ण हो जाती है कि ये जो अपना पानी है ना, नेल्सन रिवर के माध्यम से खाली करती है, ठीक है। ये रिवर है और यहीं से अपने पानी का आउटफ्लो करती है। बाकी सब नदियाँ तो जैसे कि ये हो गई ब्लड वेन रिवर, ये पानी को अपने यहाँ छोड़ रही है। पॉपुलर रिवर भी यहाँ पर पानी को छोड़ती है। और भी बहुत सारी यहाँ पर रिवर हैं, जैसे कि विनीपेग रिवर, यहाँ पर पाइन फॉल्स बना हुआ है, ये भी अपने पानी को छोड़ रही है। इसके अलावा रेड रिवर है, ये भी पानी को छोड़ रही है। तो आउटफ्लो जो है कहाँ पर होता है, नेल्सन रिवर के माध्यम से करती है ये। अब हम आ जाते हैं पर्यावरणीय मुद्दे की बात करते हैं। However Lake Winnipeg currently faces some environmental threats like algal bloom, मतलब यहाँ पर जो है बहुत सारे शैवाल या फिर काई यदि आज देखने को मिल रहे हैं तो वो भी इसके लिए खतरा है। And the presence of harmful invasive species like zebra mussel, तो जो विदेशी या फिर अनुपयुक्त प्रजातियां हैं जो कि एकदम तेजी के साथ में ग्रो करती हैं पेड़ पौधे या वनस्पति की, वो भी इसके लिए एक प्रकार से खतरा है। The lake was declared as the threatened lake of year by the Global Nature Fund in 2013।